सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जितने भी आपके सेंट्रल और स्टेट लेवल पे फार्मासिस्ट के एग्जाम होते हैं, चाहे वो एसएससी हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, जनरल अवेयरनेस के कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सारे एग्जाम्स में, वो डिस्कस करने की कोशिश करेंगे आज हम अपने वीडियो में। क्वेश्चन है देखिए फर्स्ट कि टेम्पोररी हार्डनेस ऑफ वाटर को रिड्यूस करने के लिए, जो हार्ड वाटर होता है उसकी हार्डनेस को रिड्यूस करने के लिए इसमें से कौन सा इंग्रेडिएंट मिलाया जाता है वाटर में। अलग अलग ऑप्शन देख रहे हैं। आंसर है इसका ऑप्शन सी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको स्लेक्ड लाइम भी कहा जाता है, जब उसको हार्ड वाटर में मिलाया जाता है तो वाटर की पीएच बढ़ जाती है क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बेसिक नेचर का है। इसकी वजह से जो प्रिसिपिटेट्स होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के, वो क्या होते हैं, वो नीचे जमा हो जाते हैं, सेडिमेंट हो जाते हैं ये प्रिसिपिटेट। फिर ये जो इनसॉल्युबल प्रिसिपिटेट है इनको बाद में रिमूव कर दिया जाता है और फिर इस वाटर में थोड़ा सा एसिड मिलाया जाता है जिससे कि पीएच जो है वो बैलेंस हो पाए, क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बेसिक है, थोड़ा सा एसिडिक मिला के पीएच को बैलेंस करा जाता है, इसलिए आंसर इसका option C calcium hydroxide. Question number second है देखिए, which Mughal emperor build Buland Darwaza. Buland Darwaza किस मुगल एम्परर के समय पे बनाया गया था? शाहजहां, अकबर, बाबर या जहांगीर? आंसर है इसका ऑप्शन बी, अकबर के टाइम पे बनवाया गया था बुलंद दरवाजा। क्या इसकी हिस्ट्री है वो डिस्कस करेंगे। पहले देखते हैं कहाँ लोकेटेड है ये बुलंद दरवाजा। तो ये देखिए, ये फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में एक जगह है फतेहपुर सीकरी, वहां पर बनवाया गया था अकबर के द्वारा। कब बनवाया गया था? सन 1575 में बनवाया गया था कि जब अकबर ने गुजरात पे जीत हासिल की थी तो अपनी विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए उसने ये बुलंद दरवाजा बनवाया था। That is why इसको डोर ऑफ विक्ट्री भी कहा जाता है। बहुत ही अच्छी आर्किटेक्ट की निशानी है, जिनको भी मौका मिले जाके देखने का वो ज़रूर देखें। सबसे ऊंचा दरवाज़ा माना जाता है ये दुनिया का, one of the most highest architecture door माना जाता है ये पूरी ही दुनिया का, और बहुत ही सुंदर तरीके से अकबर ने बनवाया था। उस, उसके समय का सबसे प्रीशियस, सबसे अच्छा आर्किटेक्ट माना जाता है अकबर के समय का जो उसने बनवाया था। तो आंसर इसका option B Akbar. Question number three है देखिए, महात्मा गांधी को कब इलेक्ट किया गया था as a president of INC यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट। अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं आपको। आंसर है इसका ऑप्शन बी 1925 में इलेक्ट किया गया था उनको प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी। महात्मा गांधी ने देखिए कोई गवर्नमेंट पोजीशन उन्होंने होल्ड करके नहीं रखी थी, किसी तरह का गवर्नमेंट उनके पास काम नहीं था, बट, बट माना जाता है कि जितने भी फैसले लिए जाते थे उस समय की गवर्नमेंट के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, वो सारे ही महात्मा गांधी से की सलाह करके ही लिए जाते थे, उनसे पूछ के लिए जाते थे। बहुत बड़ा हाथ माना जाता है इनका भारत की आज़ादी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है देखिए कि इनमें से कौन सा अलॉय कॉपर और टिन का मिक्सचर है, कॉपर और टिन को मिला के बनाया गया है, ब्रॉन्ज, ब्रास, जर्मन सिल्वर या ग्रेफाइट। आंसर इसका ऑप्शन ए ब्रॉन्ज।
ब्रॉन्ज जो है देखिए हमारे हाउस होल्ड आइटम्स जो हमारे घर में यूटेंसिल्स होते हैं बहुत सारे ब्रॉन्ज के बने होते हैं, कांस्य बोला जाता है इसको हिंदी में। अलॉय की जहाँ तक हम बात करें तो अलॉय एक ऐसा मेटल होता है जो दो मेटलिक एलिमेंट्स को मिला के बनाया जाता है, जैसे ब्रॉन्ज के केस में कॉपर और टिन है। इस तरह का मेटलिक एलिमेंट का मिक्सचर जो होता है मेटल, वो काफ़ी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है इस तरह के मेटल को, काफ़ी मजबूत होता है इस तरह का मेटल। नाउ लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, इसमें से कौन सा एलिमेंट इंपार्ट करता है ग्रीन कलर फायरवर्क्स को? तो जब भी आप पटाखे जलाते हैं उसमें आप देखते हैं अलग-अलग कलर्स आपको दिखते हैं उनमें, तो उस हर, हर कलर के पीछे एक अलग एलिमेंट्स होता है, एलिमेंट होता है। ग्रीन कलर के पीछे कौन सा है? देखिए बेरियम है। अब और अलग-अलग कलर्स भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो सारे ही कलर डिस्कस करते हैं और उनके पीछे जो एलिमेंट्स होते हैं जिनसे वो बने होते हैं कलर्स, वो डिस्कस करते हैं। तो रेड कलर जो दिखता है आपको अपने फायरवर्क्स में वो स्ट्रॉन्टियम की वजह से होता है, स्ट्रॉन्टियम सॉल्ट होते हैं। ऑरेंज कलर आपको कैल्शियम सॉल्ट्स की वजह से दिखता है। येलो कलर सोडियम सॉल्ट्स की वजह से आपको दिखता है। ग्रीन कलर जो हम अभी हमने डिस्कस किया, बेरियम सॉल्ट प्रेजेंट होने की वजह से ग्रीन कलर आपको दिखता है। देन ब्लू कलर आपको कॉपर सॉल्ट्स की वजह से दिखता है। पर्पल कलर आपको कंबाइन कॉपर और स्ट्रॉन्टियम सॉल्ट्स की वजह से दिखता है। सिल्वर कलर जो है वो मैग्नीशियम एंड एल्यूमिनियम के कारण दिखता है। एंड व्हाइट कलर जो है वो मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम एंड टाइटेनियम की वजह से दिखता है। तो सारे ही कलर्स आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से देख सकते हैं और समझ सकते हैं। इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thanks for watching.